देर रात बीजेपी के कद्दावर नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी राज ठाकरे से मुलाकात करने पहुंचे। वैसे तो इस मुलाकात को निजी ही करार दिया गया, लेकिन महाविकास अघाड़ी सरकार की खुलेआम आलोचना कर रहे राज ठाकरे से गडकरी के मिलने के बाद कयासबाजियों का दौर शुरू हो गया है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मुंबई में एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे से उनके आवास पर मुलाकात की। उन्होंने कहा, ये कोई राजनीतिक बैठक नहीं थी। राज ठाकरे और उनके परिवार के सदस्यों के साथ मेरे अच्छे संबंध हैं। मैं उनका नया घर देखने और उनकी मां का हालचाल जानने आया था। राज फैमिली के साथ गडकरी की तस्वीर भी सामने आई। दरअसल मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने मस्जिदों के लाउडस्पीकर बंद किए जाने की शनिवार को मांग उठाई थी। शिवाजी पार्क में एक रैली में उन्होंने कहा कि मस्जिदों में लाउडस्पीकर इतनी तेज आवाज में क्यों बजाए जाते हैं? अगर इसे रोका नहीं गया तो मस्जिदों के बाहर स्पीकर पर ज्यादा तेज आवाज में हनुमान चालीसा बजाई जाएगी। उन्होंने कहा कि मैं प्रार्थना या किसी विशेष धर्म के खिलाफ नहीं हूं, मुझे अपने धर्म पर गर्व है। राज ठाकरे ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार की भी आलोचना करते हुए कहा कि वो जाति का मुद्दा उठाते हैं और समाज को विभाजित करते हैं। राज ठाकरे ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और अपने चचेरे भाई उद्धव ठाकरे पर भी कटाक्ष किया। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कह रहे थे कि देवेंद्र फडणवीस अगले सीएम बनने जा रही हैं। उद्धव ठाकरे मंच पर मौजूद थे, लेकिन उन्होंने कभी सीट बंटवारे के फॉर्मूले का जिक्र नहीं किया। उद्धव ने इसे तभी उठाया जब उन्हें एहसास हुआ कि भाजपा उनकी मदद के बिना सरकार नहीं बना सकती है। मनसे के नेता ने आरोप लगाया कि सरकार में तीन दलों ने लोगों के जनादेश की अनदेखी की है। राज ठाकरे के इन बयानों पर संजय राउत ने पलटवार करते हुए कहा कि राज ठाकरे को निकाय चुनाव के नतीजों के बाद ही उद्धव ठाकरे का 2.5 साल का मुख्यमंत्री पद वाले वादे की याद आ रही है। उनकी अकल इतनी देर बाद खुली है। भाजपा और शिवसेना में क्या हुआ है वो हम दोनों देख लेंगे, हमें तीसरे की जरूरत नहीं है।